Hello friends, welcome back to Raturi mom baby care. कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। काफ़ी महिलाएं ऐसी हैं जिनका नौवां महीना लग चुका है या आठवें महीने में है और उनकी बॉडी खुद को रेडी भी कर रही है normal delivery के लिए, बच्चा भी सही पोजीशन ले चुका है, लेकिन कई बार सब कुछ सही चलते हुए भी normal delivery नहीं हो पाती है। अचानक से डॉक्टर्स द्वारा आपको ऐन मौके पर कह दिया जाता है कि आपकी normal delivery नहीं हो पाएगी। ऐसे में कुछ छोटी मोटी बातें आपको ध्यान ज़रूर रखनी है जो आपकी normal delivery के लिए बेहद ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। बच्चे की पोजीशन, डायलेटेशन ऑफ सर्विक्स और लेबर पेन का फ्रिक्वेंटली आना, ये तीनों चीज़ें अगर एकदम सही हैं और सही समय पर यानी कि टाइम से आपको स्टार्ट हुई हैं तो normal delivery आपकी हंड्रेड परसेंट होती है। ऐसे में आपको नौवां महीना लगते ही कुछ बातों पर विशेषकर उन महिलाओं को ध्यान देना है चाहती हैं उनकी normal delivery कम दर्द कम पुश में आसानी से हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मोस्ट रिक्वेस्टेड टॉपिक को आज हम पूरा करते हैं। उससे पहले चैनल में हमारे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें, आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो नौवां महीना फ्रेंड एक ऐसा समय होता है जिसमें महिलाएं कुछ छोटी मोटी गलतियां कर बैठती हैं, जिस कारण उनका बच्चा normal delivery की पोजीशन में आने के बाद फिर से ब्रीच पोजीशन में आ जाता है, गर्भ में पानी की कमी हो जाती है, बच्चे के गले में एम्बिलिकल कॉर्ड के लूप्स आ जाते हैं या बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन की समस्या उन्हें हो जाती है जो normal delivery को आपके अफेक्ट करती है। लेकिन सब कुछ सही चल रहा है तो इन बातों पर आपको ज़रूर ध्यान देना है जो normal delivery के चांसेस को आपके बढ़ा देती है। नंबर वन, अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखें। हाइड्रेट आपको रखना है, सात से आठ गिलास पानी के ज़रूर पिए, क्योंकि गर्मी का मौसम है और स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, यूरिन भी आपको इस दौरान बहुत ज़्यादा आता है, तो अपनी बॉडी को पानी की कमी ना होने दें अपनी बॉडी में, क्योंकि अगर पानी की कमी इस दौरान आपकी बॉडी में हो गई तो आपका ए एफ आई लेवल भी कम हो सकता है, जो normal delivery के लिए आपकी बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम कर सकता है। तो ए एफ आई लेवल को कंप्लीट करने के लिए और अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखने के लिए पानी खूब पिए, नॉर्मल टैप वाटर, गुनगुना पानी पी सकती हैं दिन में दो से तीन बार, तो बहुत ही ज़्यादा आपको इसके बेनिफिट्स मिलते हैं। सर्विक्स का डायलेटेशन जल्दी होता है और बच्चेदानी का मुंह खोलने में जितना ज़्यादा ये सहायता करता है उतना ही ही आपको सहायता करता है खांसी जुकाम से बचने के लिए। नंबर टू, आपको स्ट्रेस लेवल कम रखना है। जो महिलाएं स्ट्रेस ज़्यादा लेती हैं, स्टडी में पाया गया है 9वें महीने में विशेषकर, वैसे तो होल प्रेगनेंसी में आपको स्ट्रेस लेवल कम रखना है, सात से आठ घंटे की नींद लेनी है, लेकिन स्पेशली आठवें 9वें महीने में आपको बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, नहीं तो आपकी बॉडी में बनने वाले ऑक्सीटोसिन और रिलैक्सिन हार्मोन जो normal delivery के लिए आपको हेल्प करते हैं उनका उत्पादन सही से नहीं हो पाता है। एक फ्रीक्वेंटली एक लेवल इनका सही होना चाहिए, वो नहीं हो पाता है और सर्विक्स का डायलेटेशन और normal delivery के लिए आपकी बॉडी रेडी नहीं हो पाती है, लेबर पेन भी आपको सही समय पर नहीं आ पाता है।
तो स्ट्रेस लेवल को दूर रखिए, इंडियन टॉयलेट का आपको यूज़ करना है, इससे normal delivery में सहायता मिलती है। खाना खाने के आधे घंटे के बाद वॉकिंग ज़रूर करें, जिससे कि आपके श्रेणी में जो ब्लड फ्लो है वो तेज़ी से जाता है और normal delivery के लिए आपकी श्रेणी पेल्विक रीजन जो है वो जल्दी से फैलता, फ्लेक्सिबिलिटी उसमें आती है और normal delivery कम दर्द कम पुश में आपकी हो पाती है। खाना आपको खाना है तो हैवी खाना बिल्कुल ना खाएं, ऑयली खाना बिल्कुल ना खाएं, जिससे कि कब्ज़ की समस्या आपको ना हो। कब्ज़ की समस्या इस दौरान आपको हो गई तो तो normal delivery आपकी बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करती है। वहीं अगर 10 से 15 दिन आपकी वहीं अगर 10 से 15 दिन आपकी डिलीवरी को रहते हैं तो निपल स्टिमुलेशन आप ज़रूर फॉलो करें। आपको दिन में दो बार निपल स्टिमुलेशन यानी कि निपल को मसाज करना है, इससे ऑक्सीटोसिन का लेवल बढ़ता है और आपकी बॉडी में जो ऑक्सीटोसिन का लेवल अगर बढ़ेगा तो normal delivery का पेन सही समय पर आएगा और normal delivery आपकी आसानी से हो पाएगी। काफ़ी महिलाओं में देखा जाता है कि सब कुछ सही चलते हुए भी लेबर पेन फ्रीक्वेंटली नहीं आता है, तो फ्रीक्वेंटली लेबर पेन लाने के लिए निपल स्टिमुलेशन टिप को आप फॉलो करना आज से ही शुरू कर दें अगर आपकी डिलीवरी को 10 से 15 दिन रहते हैं। तो आपकी डिलीवरी की डेट कौन से महीने की है हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।